नमस्कार आप सभी का नियूस पियार पर स्वागत है मैं हूरिया मुक्यमंती निटीश कुमार मीडिया से मुखातिब हुए और तमाम सवालों के जवाब दे रहे थे उसे भीज उनसे कुछ सवाल कंगना रनौत पर भी किये गए जिसमें उन्होंने साफतोर से कह दिया कि इस चीज़ को मैं नोटिस मैं नहीं लेता हूँ लेकिन उसी में कुछ बात को घोलते मिलते हुए उन्होंने तजश्वर यादब को फिर से हलके में लेते हुए उन्हों साथ दिया उन्होंने कहा कि कौन आता है जाता है कब आता जाता है और मेरा नाम लेकर पब्लिसिटी लेता है और इन तमाम आरोप जो है उन्होंने तजश्वर यादब पर इंडिरेक्टी लगाया उनका बिना नाम लेते हुए उन्होंने यह सब कुछ तजश्वर यादब को कह दिया कि कुछ लोगों को तो देखिए कि मेरा नाम लेकर पब्लिसिटी पाते हैं और हम पर कुछ भी ऐसाइ बोलकर पब्लिसिटी गेन करने की कोशिश करते हैं ताकि वो बने रहे हाँ तो फिलाल आप सुनिये कि क्या कुछ कह और किसी के मन में कोई बात होती है को इस तरह की बात करता तो कोई मतलब है उन चीजों का तो जड़ा भी इंपोर्टेंस देखना ही पीचे और बलकि मजाक उड़ा देना चाहिए था पूरे तौर पर और आजकल तो पूरा सोसल मीडिया कर जमाना है तो कोई कुछ बोलेगा तो सोसल मीडिया पर लोग नहीं बोल देता है कोई कहे पूछिये पूरा बताएंगे इन सब चीजों पर क्या ज़रूरत है चलिए इनों का अपना अपना धंग है सब लोग अच्छा एक बात तो देख रहे हैं कि लोग कुछ बोल करके चर्चा में बना रहना काम में रूची नहीं हम लोगों को तो काम में रूची जनता की सेवा करना ही हमारा धर्म हम उसी में लगे रहते हैं और कुछ लोगों को मैं को एक व्यक्टिविसेस की बात हम नहीं कह रहे हैं ज्याधा तरनकों के मन में होता है कुछ बयानवाजी करते रहो और कुछ होता है कहा राता है कहां से कहां आता है तो सब लोग एक दोस्त ही का उस सब पर ध्यान मत दिए यह पूर्ट पुछेंगें इन सब चीजों पर चर्चाव होगी है तो आपने सुना कि मुख्यमंतिर इश्कुमार ने तेजश्पपी याद आपको क्या कुछ कह दिया है तो फ़लाल इस वीडियो में इतना ही और भी खबरों के रिए न्यूस प्यार के साथ बने रहें धन्यवाद